इन दिनों बॉलेवुड एक्टर सिधार्थ मलहोत्रा की बात करें तो वो अपनी आने वाली फिल्म आयारी की वज़ह से आय दिम चर्चा में रहते हैं सिधार्थ मलहोत्रा और रकुल प्रीत अपनी फिल्म के प्रमोशन में जी जान से लगे हुए हैं और आजकल दोनों जम कर इंटर्व्यू दे रहे हैं और फिल्म से जुड़े कोई नपकोई खुलासे करते रहते हैं लेकिन हाल ही में दिये एक इंटर्व्यू में दोनों ने अपनी लव लाइफ से जुड़ी एक बात का खुलासा किया है आईए जानते हैं कि रैपिट फायर में दोनों क्या कह गए? सिधार्थित्मल होत्रा की लव लाइफ सिधार्थित्मल होत्रा और रकुल प्रीत ने खुलासा किया है कि इस समय वे सिंगल है जी हाँ, दोनों ने बताया है कि वे आजकल किसी को डेट नहीं कर रहे है इन दिनों बॉलिवूड एक्टर सिधार्थित्मल होत्रा की बात करें तो वो अपनी आने वाली फिल्म आयारी की वज़ह से आए दिन चर्चा में रहते हैं सिधार्थित्मल होत्रा और रकुल प्रीत अपनी फिल्म के प्रमोशन में जी जान से लगे हुए हैं और आजकल दोनों जम कर इंटरव्यू दे रहे हैं और फिल्म से जुड़े कोई नपकोई खुलासे करते रहते हैं लेकिन हाल ही में दिये एक इंटरव्यू में दोनों ने अपनी लव लाइफ से जुड़ी एक बात का खुलासा किया है आईए जानते हैं कि रैपिट फायर में दोनों क्या कह गए सिधार्थित्मल होत्रा की लव लाइफ सिधार्थित्मल होत्रा और रकुल प्रीत ने खुलासा किया है कि इस समय वे सिंगल है जी हाँ, दोनों ने बताया है कि वे आजकल किसी को डेट नहीं कर रहे हैं अयारी में सिध्धार्तित्मल होत्रा और रकुल प्रीद के अलावा मनोज बाजपई और नसीरुदीन शाह भी अहम रोल में दिखाई देंगे डायरेक्टर नीरज पांडे ने इस फिल्म के जरिये कुछ अलग पेश करने की कोशिश की है इससे पहले वो स्पेशल 26 और एविडनेस डे भी डायरेक कर चुके हैं कई साल बाद मनोज बाजपई और नसीरुदीन शाह ने फिर एक साथ काम किया है